Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम लोग टेस्ट नंबर फाइव कवर करेंगे पर्यावरण अध्ययन में और टॉपिक है जलवायु परिवर्तन। इससे पहले हमने चार टॉपिक डाल दिए हैं और उसमें काफ़ी सारे क्वेश्चंस थे। चार टॉपिक क्या मतलब आ, उनके कई सारे पार्ट्स होंगे, ठीक है, वो देख लीजिएगा आप। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। पीडीएफ की अगर आप लोगों को नीड है तो इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप कर लीजिएगा, ठीक है, six three eight seven zero seven one nine one nine. Okay, first question है, निम्नलिखित में से किसका आशय किसी क्षेत्र में लंबे समय तक औसत मौसम से होता है? बताइए, जलवायु, जलवायु परिवर्तन, हरित गृह या फिर मानसून। तो करेक्ट आंसर होगा इसका जलवायु, option number A is the correct. जिन्होंने टॉपिक को देख करके इन्फ्लुएंस हो गए होंगे और जलवायु परिवर्तन पर लगाया होगा वो गलत हुए होंगे ज़रूर। सामान्यतः जलवायु का आशय किसी क्षेत्र में लंबे समय तक औसत मौसम से होता है, अतः जब किसी क्षेत्र के विशेष के क्षेत्र विशेष के औसत मौसम में परिवर्तन आ जाता है तो उसे हम जलवायु परिवर्तन कह देते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन जलवायु परिवर्तन का प्राकृतिक कारण नहीं है? प्राकृतिक कारण पूछा है पहली चीज़ तो, और नहीं है पूछा है। महाद्वीपीय संवहन, ज्वालामुखी विस्फोट, समुद्री धाराएं या फिर शहरीकरण। बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत इजी। आंसर है डी, क्योंकि शहरीकरण नहीं है। जलवायु परिवर्तन के प्राकृतिक कारण महाद्वीपीय संवहन है, ज्वालामुखी विस्फोट है, पृथ्वी का झुकाव है, समुद्री धाराएं हैं। अगर इसके अलावा मानवीय कारणों की बात करते हैं तो सबसे पहले आएगा आपका शहरीकरण, औद्योगिकरण, वनोन्मूलन और उसके अलावा रासायनिक कीटनाशकों एवं उर्वरकों का प्रयोग। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन जलवायु परिवर्तन के खगोलीय सिद्धांतों से संबंधित नहीं है? ऑप्शंस यहाँ चारों आप लोगों को दे रखे हैं, करेक्ट आंसर फटाफट से बता दीजिए। तो नहीं है पूछा है ना, तो सौर सौर किरणित ऊर्जा यानी कि सौर विकिरण, आंसर हो जाएगा डी। सर्बिया के खगोलविद मिलुटिन मिलानकोविक ने जलवायु परिवर्तन से संबंधित खगोलीय सिद्धांत प्रस्तुत किए थे। इस सिद्धांत को मिलानकोविक परिकल्पना भी कहते हैं। अपने सिद्धांत के अंतर्गत इन्होंने जलवायु परिवर्तन के निम्नलिखित कारकों को बताया है। अब वो कौन से कारक हैं ये देख लेते हैं एक बार। अंडाकार कक्षीय मार्ग, पृथ्वी का अपने अक्ष पर झुकाव, उपसौर और अपसौर की स्थिति, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका वो है यहाँ पर, निम्नलिखित में से किसने सुझाया था कि पृथ्वी का धुरी पर अवस्था बदलना जलवायु परिवर्तन के लिए एक कारक है? करेक्ट आंसर हो जाएगा Milutin Milankovic, correct option number C is correct. उपयुक्त प्रश्न की व्याख्या देखनी है इसमें भी आपको।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन जलवायु परिवर्तन के प्रभाव को दर्शाता है? जलवायु परिवर्तन के प्रभाव को दर्शाता है वैश्विक तापमान में वृद्धि, ग्लेशियरों का पिघलना या फिर कृषि पैदावार पर विपरीत प्रभाव। ऑब्वियसली तीनों ही आंसर करेक्ट हैं, आंसर डी हो जाएगा क्योंकि ऑप्शन तीनों करेक्ट हैं। जलवायु परिवर्तन के प्रभाव होते, परिवर्तन से प्रभाव जो होता है वैश्विक तापमान में वृद्धि, ग्लेशियरों का पिघलना, कृषि पैदावार पर विपरीत प्रभाव पड़ता है। इसके अलावा प्राकृतिक आपदाओं में भी वृद्धि होती है, जैव विविधता पर विपरीत प्रभाव पड़ता है और मानव स्वास्थ्य पर भी विपरीत प्रभाव पड़ता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस से जलवायु परिवर्तन का क्रायोजेनिक संकेतक प्राप्त किया जाता है? तो वो किया जाता है आइस कोर से। आंसर हो जाएगा ए। आइस कोर किसी ग्लेशियर या बर्फ की चादर से प्राप्त किया गया एक बेलनाकार नमूना है। आइस कोर अतीत की जलवायु और वातावरण की जांच करने के लिए सबसे प्रत्यक्ष और विस्तृत अभिलेख है। नेक्स्ट है, मानवीय गतिविधियों के कारण पृथ्वी के दीर्घकालिक औसत तापमान में हुई वृद्धि को क्या कहा जाता है? उस जो उस वृद्धि को कहा जाता है ओजोन क्षरण, अम्लीय वर्षा, काली वर्षा या फिर Global warming. आंसर ए हो जाएगा, Global warming बोला जाता है उसको। मानवीय गतिविधियों के कारण उत्पन्न ग्रीन हाउस गैसों के प्रभाव स्वरूप पृथ्वी के दीर्घकालिक औसत तापमान में हुई वृद्धि को वैश्विक तापन या फिर Global warming कहा जाता है। नेक्स्ट, हरित गृह का, हरित गृह प्रभाव का अर्थ क्या है? वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसों के घनीकरण के कारण वायुमंडल के तापमान का बढ़ना या फिर बढ़े हुए तापमान में सब्जियों और फूलों का उत्पादन या फिर शीशे के मकान में, मकानों में खाद्य फसलों का उत्पादन या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो करेक्ट आंसर जो है वो है वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसों के घनीकरण के कारण वायुमंडल के तापमान का बढ़ना जो है हरित गृह प्रभाव का अर्थ होता है। नेक्स्ट है ग्रीन हाउस, सॉरी इसका जो ऑप्शन एक्सप्लेनेशन है, ग्रीन हाउस इफेक्ट या फिर हरित गृह प्रभाव एक प्राकृतिक प्रक्रिया है जिसके द्वारा किसी ग्रह या उपग्रह के वातावरण में मौजूद कुछ गैसें वातावरण के तापमान में अपेक्षाकृत अधिक वृद्धि कर देती हैं, इन्हें ग्रीन हाउस गैसें कहा जाता है। और इन गैसों के नाम कई बार पूछे गए हैं और वो गैसें कौन सी कौन सी हैं? कार्बन डाइऑक्साइड है, मीथेन है, नाइट्रस ऑक्साइड है और जलवाष्प है। नेक्स्ट, हरित गृह गैसों की संकल्पना की थी किसने की थी? जोसेफ फोरियर ने। आंसर हो जाएगा सी। जोसेफ फोरियर ने 1824 ईस्वी में ग्रीन हाउस या फिर हरित गृह गैसों की संकल्पना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण में ग्रीन हाउस प्रभाव में वृद्धि होती है। हालांकि आंसर दिख गया है इसका, कार्बन डाइऑक्साइड के कारण आंसर हो जाएगा बी। ग्रीन हाउस गैसें वायुमंडल में उपस्थित वह गैसें हैं जो तापीय अवरक्त तापीय अवरक्त विकिरण की रेंज के अंतर्गत विकिरणों का अवशोषण एवं उत्सर्जन करती हैं। पृथ्वी के वायुमंडल में पाई जाने वाली प्रमुख ग्रीन हाउस गैसें हैं जलवाष्प, carbon dioxide, methane, nitrous oxide और क्लोरोफ्लोरोकार्बन। सारी यहाँ पर पता चल गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैश्विक तापन की वृद्धि के लिए निम्नलिखित में से कौन सी गैस का योगदान अधिकतम है? कार्बन डाइऑक्साइड का, क्लोरोफ्लोरोकार्बन का, नाइट्रस ऑक्साइड का या फिर मीथेन का? तो सबसे ज़्यादा योगदान अगर है तो कार्बन डाइऑक्साइड का है, आंसर है ए। कार्बन डाइऑक्साइड मुख्य ग्रीन हाउस गैस है। इस गैस की मात्रा में परिवर्तन वातावरण के तापमान में भी परिवर्तन होने लगता है। परिवर्तन से वातावरण में भी वातावरण के ताप, तापमान में भी परिवर्तन होने लगता है। यह वैश्विक तापन में 60 परसेंट योगदान करती है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन एक वैश्विक ऊष्मन के लिए उत्तरदायी नहीं है? जो उत्तरदायी नहीं है वो ऑर्गन है, आंसर है बी। ऑर्गन ग्रीन हाउस गैस नहीं है तथा यह वैश्विक ऊष्मन के लिए उत्तरदायी नहीं होती है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी, एक सेकेंड, निम्नलिखित में से कौन पदार्थ सार्व, सार्वत्रिक तापन उत्पन्न करने में योगदान नहीं करता है? तो वो है सल्फर तथा नाइट्रोजन ऑक्साइड, आंसर हो जाएगा ए, क्योंकि बाकी ये सारी तो वही वाली गैसेज हैं जो अभी आपने ऊपर पढ़ी हैं। सल्फर तथा नाइट्रोजन ऑक्साइड <clears throat> के सार्वत्रिक तापन में योगदान नहीं करते हैं। नेक्स्ट है, वह गैस जो धान के खेत से उत्सर्जित होती है तथा भूमि के तापमान में वृद्धि करती है, वह गैस कौन सी है? तो वो मीथेन गैस है। करेक्ट आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा। धान के खेत, कोयले की खदानें एवं घरेलू पशु वातावरण में मीथेन का उत्सर्जन, मीथेन उत्सर्जन के स्रोत हैं। मीथेन पृथ्वी के वायुमंडल में पाई जाने वाली एक ग्रीन हाउस गैस है। नेक्स्ट है, मीथेन निम्न में से किससे निकलती या उत्सर्जित होती है? ऑप्शंस यहाँ दे रखे हैं, धान के खेतों से, दीमक की बाम्बी से, दोनों से या फिर इनमें से किसी से भी नहीं। ओके, तो जो करेक्ट आंसर है वो है ए और बी दोनों से, यानी कि धान के खेत और दीमक की बाम्बी, इन दोनों से ही निकलती है। मीथेन दूसरी सबसे बड़ी ग्रीन हाउस गैस है। पहली कौन सी थी हमारी? पहली थी कार्बन डाइऑक्साइड। यह वैश्विक तापमान तापन में 20 परसेंट योगदान देती है। मीथेन उत्सर्जन के स्रोत आर्द्रभूमि, दीमक की बाम्बी, धान के खेत, कोयले की खानें, मवेशी, सुअर, भेड़, बकरी जैसे घरेलू पशुधन अपनी सामान्य पाचन प्रक्रिया के दौरान मीथेन का उत्सर्जन करते होता है। मीथेन का सर्वाधिक उत्सर्जन कहाँ से होता है? तो मीथेन का सर्वाधिक उत्सर्जन होता है आर्द्र भूमियों से, आंसर हो जाएगा डी। मीथेन का सर्वाधिक उत्सर्जन 75 परसेंट आर्द्र भूमियों से ही होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे वायुमंडल के प्राकृतिक संतुलन के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की उपयुक्त सांद्रता मानी जाती है? ठीक है, तो वो है 0.03 परसेंट, आंसर हो जाएगा बी। विश्व मौसम विज्ञान संगठन के अनुसार पूर्व औद्योगिक युग में कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता लगभग दो सौ अड़सठ पीपीएम यानी कि 0.03 परसेंट थी, जिससे वायुमंडल, समुद्र एवं जीवमंडल आदि के बीच संतुलन बना रहता था। हालाँकि मानवीय गतिविधियों जैसे कि जीवाश्म ईंधन के जलने आदि से यह प्राकृतिक संतुलन बिगड़ गया। इसी वजह से आ, बात करें वर्तमान की तो वर्तमान में औसत वार्षिक सी ओ टू सांद्रता लगभग 415 पीपीएम से अधिक हो चुकी है। नेक्स्ट है, किस ग्रीन हाउस गैस को लाफिंग गैस भी कहा जाता है? तो वो है नाइट्रस ऑक्साइड, आंसर हो जाएगा B. Okay, nitrous nitrous oxide green house effect में छः प्रतिशत योगदान देती है। मुख्य स्रोत इसके हैं उर्वरक और कोयला दहन, इसको लाफिंग गैस भी कहते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित निम्नांकित में से कौन एक सर्वाधिक भंगुर पारिस्थितिक तंत्र है जो वैश्विक तापन द्वारा सबसे पहले प्रभावित होगा? ऑप्शंस यहाँ पर दे रखे हैं, तो जो करेक्ट आंसर है वो है आर्कटिक एवं ग्रीनलैंड हिमचादर, आंसर हो जाएगा ए। दिए गए विकल्पों में आर्कटिक एवं ग्रीनलैंड हिमचादर वैश्विक तापन द्वारा सबसे पहले प्रभावित होने वाले सर्वाधिक भंगुर पारिस्थितिक तंत्र हैं। वस्तुतः इस क्षेत्र में वैश्विक तापन के कारण बर्फ का पिघलना शेष पृथ्वी को प्रभावित कर रहा है। नेक्स्ट है, वैश्विक ऊष्मन के फलस्वरूप निम्नलिखित में से किसकी बारंबारता और प्रचंडता बढ़ रही है? तो किसकी बारंबारता और प्रचंडता बढ़ रही है? सभी की बढ़ रही है, चक्रवात और बवंडर और तूफान इन सभी की बढ़ रही है, आंसर डी हो जाएगा। वैश्विक ऊष्मन से ग्लेशियर के पिघलने की दर बढ़ेगी, समुद्री जल स्तर में वृद्धि होगी, सूखा और बाढ़ की बारंबारता एवं तीव्रता में वृद्धि होगी, चक्रवात, तूफान, बवंडर आदि की बारंबारता में भी बारंबारता एवं तीव्रता में वृद्धि होगी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा पिछली शताब्दी में पृथ्वी के औसत तापमान में वृद्धि प्रदर्शित करता है? ओके, तो करेक्ट आंसर जो है इसका हो जाएगा 0.8 degree Celsius, option number B जो है करेक्ट हो जाएगा। पिछली शताब्दी में पृथ्वी के औसत तापमान में 0.8 डिग्री सेल्सियस की वृद्धि देखी गई है। नेक्स्ट है, हरित गृह प्रभाव के अभाव में भू सतह का कौन भू सतह का औसत तापमान क्या होगा? तो वो होगा minus minus eighteen degree Celsius, option number B is the correct answer. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा ग्लोबल कार्बन ग्लोबल कार्बन उत्सर्जक है? ठीक है, तो वो चीन है, ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। वर्तमान में कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन में सर्वाधिक योगदान करने वाला देश चीन है, जो कि 28 परसेंट का योगदान देता है। उसके बाद सेकंड नंबर पर अमेरिका है, संयुक्त राज्य अमेरिका, जो कि 50 परसेंट का योगदान देता है।
साथ दूसरे स्थान पर है, जबकि भारत जो है सात प्रतिशत के साथ तीसरे स्थान पर आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश को दुनिया में कार्बन निगेटिव देश के रूप में माना जाता है? कार्बन निगेटिव देश के रूप में माना जाता है वो है Bhutan. Option number C is the correct answer. Bhutan को विश्व का शीर्ष कार्बन निगेटिव देश माना जाता है। नेक्स्ट है, मानव की कौन सी क्रिया जलवायु से सर्वाधिक प्रभावित होती है? तो जलवायु से सबसे ज़्यादा जो प्रभावित होती है वो है कृषि। Option number D correct answer हो जाएगा। जलवायु परिवर्तन कृषि को प्रभावित करने की क्षमता रखता है। तापमान बढ़ने बढ़ने से मिट्टी को नमी और कार्य क्षमता प्रभावित होती है। मिट्टी में लवणता बढ़ेगी। जलवायु परिवर्तन से फसलों की उत्पादकता भी प्रभावित होती है। नेक्स्ट है, मानव गतिविधियों को प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष आलंबन प्रदान करने में उत्पन्न ग्रीन हाउस गैसों की कुल मात्रा को क्या कहते हैं? तो उस कुल मात्रा को कहते हैं कार्बन पदचिन्ह। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। मानव गतिविधियों को प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष आलंबन प्रदान करने में उत्पन्न ग्रीन हाउस गैसों की कुल मात्रा को कार्बन पदचिन्ह कहते हैं। कार्बन पदचिन्ह या फिर फुटप्रिंट से तात्पर्य है किसी एक संस्था या व्यक्ति द्वारा की गई कुल कार्बन उत्सर्जन की मात्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर विकिरण की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका है किसमें है? तो वो जल चक्र में है। आंसर हो जाएगा यहाँ पे सी। जल चक्र में सौर विकिरण की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका है। सौर विकिरण जल चक्र को चालित करता है और जल वा जल का वाष्पीकरण करता है। सौर विकिरण द्वारा बर्फ का जल में द्रवीकरण होता है। नेक्स्ट है, यदि पृथ्वी पर पाई जाने वाली वनस्पतियां समाप्त हो जाएं तो किस गैस की कमी होगी? तो जिस गैस की कमी होगी वह है ऑक्सीजन। करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा डी। अक्सर सॉरी अगर वनस्पतियां नहीं होंगी तो ऑक्सीजन की कमी से पृथ्वी के जीवन पर घातक प्रभाव पड़ेगा। पेड़ पौधे प्राणवायु, ऑक्सीजन का उत्सर्जन और वायुमंडल को दूषित करने वाली एवं Global warming के लिए जिम्मेदार गैस कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण करते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य पेड़ पौधों का नहीं है? पेड़ पौधों का नहीं है वो कार्य कौन सा है? वायु का प्रदूषण। ऑप्शन नंबर सी। पेड़ पौधे कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण कर ऑक्सीजन की विमुक्ति करते हैं। हरे वृक्षों की कतारें खड़ी करके ध्वनि प्रदूषण से बचा सक, जा सकता है। पेड़ पौधे वायु प्रदूषण नहीं करते, अपितु वायु को प्रदूषण की रोकथाम में सहायक करते हैं, मतलब सहायक होते हैं। नेक्स्ट है, किसी देश द्वारा निर्धारित कार्बन उत्सर्जन की अधिकतम मात्रा में कटौती करने पर उसे क्या प्रदान किया जाता है? तो उसको प्रदान किया जाता है कार्बन क्रेडिट। आंसर हो जाएगा डी। किसी देश द्वारा निर्धारित कार्बन उत्सर्जन की अधिकतम मात्रा में कटौती करने पर उसे कार्बन क्रेडिट प्रदान किया जाता है। नेक्स्ट है, कार्बन क्रेडिट का दृष्टिकोण इनमें से किससे शुरू हुआ? तो वह शुरू हुआ था क्योटो प्रोटोकॉल से। आंसर हो जाएगा ए। क्योटो प्रोटोकॉल के तहत कार्बन में सॉरी पर्यावरण में कार्बन उत्सर्जनों को कम करने के लिए कार्बन क्रेडिट प्रणाली लागू की गई थी। कार्बन क्रेडिट का निर्धारण किसी देश में उपलब्ध उद्योगों के अनुसार उस देश के द्वारा उत्सर्जित किए जाने वाले अधिकतम कार्बन की मात्रा के आधार पर किया जाता है। इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है ये।
नेक्स्ट है, भारत की जलवायु परिवर्तन पर प्रभा प्रथम राष्ट्रीय क्रिया योजना प्रकाशित हुई। तो कब प्रकाशित हुई थी? प्रश्न ये है, वो हुई थी टू थाउज़ेंड एट में, आंसर हो जाएगा ए। जून 2008 में तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने जलवायु परिवर्तन पर भारत की प्रथम राष्ट्रीय क्रिया योजना को जारी किया था। इसका उद्देश्य जनता के प्रतिनिधियों, सरकार की विभिन्न एजेंसियों, वैज्ञानिकों, उद्योग उद्योग और समुदायों को जलवायु परिवर्तन से उत्पन्न खतरे और इसके इससे मुकाबला करने के उपायों के बारे में जागरूक करना है। नेक्स्ट निम्नलिखित में से कौन सा भारत सरकार की जलवायु कार्य योजना यानी कि क्लाइमेट एक्शन प्लान के आठ मिशन के में सम्मिलित नहीं किया गया था? जो सम्मिलित नहीं किया गया था वह है आणविक ऊर्जा, आंसर हो जाएगा बी। जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय कार्य योजना में मुख्यतः आठ मिशन शामिल हैं। पहला है राष्ट्रीय और सॉरी राष्ट्रीय सौर मिशन, विकसित ऊर्जा दक्षता के लिए राष्ट्रीय मिशन, उसके अलावा है सुस्थिर निवास पर राष्ट्रीय मिशन, राष्ट्रीय जल मिशन, सुस्थिर हिमालयी पारिस्थितिक तंत्र हेतु राष्ट्रीय मिशन, हरित भारत हेतु राष्ट्रीय मिशन, सतत कृषि हेतु राष्ट्रीय मिशन, इसके अलावा जलवायु परिवर्तन हेतु रणनीतिक ज्ञान पर राष्ट्रीय मिशन। ध्यान दें कि आणविक ऊर्जा इसमें शामिल नहीं है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस देश में विश्व के तापमानों पर आंकड़े इकट्ठा करने के लिए वैश्विक वायुमंडल चौकसी स्टेशन स्थापित नहीं किया गया है? नहीं किया गया है, प्रश्न ये है, तो करेक्ट आंसर है भारत में, ऑप्शन नंबर डी। वर्तमान में वर्तमान समय में वैश्विक वायुमंडल चौकसी स्टेशनों की संख्या बत्तीस है। अल्जीरिया, ब्राजील, केन्या में वैश्विक वायुमंडल चौकसी स्टेशन स्थापित हैं, जबकि भारत में अभी यह स्थापित नहीं है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? मीथेन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, नाइट्रस ऑक्साइड और हाइड्रोजन। बहुत ही इजी है ये, ऊपर सारे एक्सप्लेनेशन में बता दी गई हैं कौन सी कौन सी गैसेज हैं। I hope आप इसका आंसर इजीली कर पाएंगे। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा D. Hydrogen green house gas नहीं है। प्रकृति में यह द्विआण्विक गैस के रूप में पाई जाती है जो वायुमंडल की बाह्य परत की मुख्य संघटक है। नेक्स्ट है, जलवाष्प प्राप्त होती है प्राकृतिक श्वसन से या फिर वाष्पीकरण, दोनों से या फिर इनमें से किसी से भी नहीं। करेक्ट आंसर हो जाएगा दोनों से, प्राकृतिक श्वसन और वाष्पीकरण। जल वाष्प प्राकृतिक श्वसन तथा वाष्पीकरण से प्राप्त होती है। पृथ्वी का तापमान बढ़ने पर वायुमंडल में इसकी मात्रा क्या हो जाती है? बढ़ जाती है। इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है, जलवायु परिवर्तन का कारण क्या है? जलवायु परिवर्तन का जो रीजन है वो ग्रीन हाउस गैसें भी है, ओजोन क्षरण भी है और प्रदूषण भी है। आंसर हो जाएगा डी। जलवायु परिवर्तन हेतु ग्रीन हाउस गैसें एवं प्रदूषण प्रत्यक्ष रूप से, जबकि बात करें ओजोन परत के क्षरण की तो वो अप्रत्यक्ष रूप से इसका जिम्मेदार तो है कहीं ना कहीं पर।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में, निम्नलिखित गैसों में से कौन सी एक गैस धरती पर जीवन के लिए हानिकारक और लाभदायक दोनों है? तो बताइए कौन सी है, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, ओजोन या फिर कार्बन डाइऑक्साइड। तो करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा आपका डी, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड ही ऐसी गैस है। कार्बन डाइऑक्साइड गैस धरती पर जीवन के लिए हानिकारक और लाभदायक दोनों है। पौधे कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करके प्रकाश संश्लेषण क्रिया द्वारा जीवनदायिनी ऑक्सीजन गैस की रचना करते हैं, जो हमारे जीवन के लिए लाभदायक है। वहीं यह भूमंडलीय तापन का मुख्य कारण भी है, जो हमारे लिए हानिकारक भी है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसे मार्श गैस कहा जाता है? मार्श गैस किसे कहा जाता है? मीथेन को। आंसर हो जाएगा ए, मीथेन को मार्श गैस कहा जाता है। विश्व भर में प्रतिवर्ष किस माह के अंतिम सप्ताह में अर्थ आवर को मनाया जाता है? ये आ, मार्च में मनाया जाता है। आंसर हो जाएगा ए। विश्व भर में प्रतिवर्ष मार्च के अंतिम सप्ताह में आ, अर्थ आवर को मनाया जाता है। अर्थ आवर एक अंतर्राष्ट्रीय पहल है जिसके तहत लोगों को सरकारी कार्यालयों एवं शहरी केंद्रों को पर्यावरण संरक्षण हेतु एक प्रतीक के रूप में घंटे भर स्थानीय समयानुसार साढ़े आठ से लेकर के साढ़े नौ बजे तक के लिए गैर आवश्यक रोशनी बंद करने की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट है, अर्थ आवर का आयोजन किसके द्वारा किया जाता है? तो इसका आयोजन किया जाता है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के द्वारा। आंसर हो जाएगा बी, यानी कि वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड द्वारा इसका आयोजन किया जाता है, विश्व वन्यजीव कोष के द्वारा। इस कार्यक्रम को पहली बार 2007 में सिडनी यानी कि ऑस्ट्रेलिया में मनाया गया था। 42 क्वेश्चंस थे इस टॉपिक में जो कि कवर हो चुके हैं। So thanks a lot, thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पीडीएफ की अगर आप लोगों को नीड है तो इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हो, ईजिली आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। Thank you so much.